नमस्कार, स्वागत है आपका इंडिया न्यूज के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। मैं हूं आपके साथ स्वाति सिंह। शरीफा यानी सीताफल, जिसे अंग्रेजी में कस्टर्ड एप्पल भी कहा जाता है। कई लोगों ने इस फल को खाया होगा, इसके लाभ के बारे में भी जानते होंगे, तो कई को नहीं पता होगा कि शरीफा के क्या फायदे और नुकसान होते हैं। आपको बता दें कि इस फल के कई लाभ होते हैं। शरीफा अनेक पौष्टिक तत्वों का खजाना माना गया है। अगर आप इसे अपनी डाइट में शामिल करते हैं तो इससे आपको कई तरह के स्वास्थ्य लाभ मिल सकते हैं। शरीफा में विटामिन-सी और एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर काफी, अ, गुण पाए जाते हैं, इसलिए ये कैंसर के जोखिम से भी आपको बचा सकता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि शरीफा कई तरह से आपको नुकसान भी पहुंचा सकता है? जी हाँ, कई फायदों से भरपूर इस फल के कुछ नुकसान भी होते हैं। अगर आप शरीफे को जरूरत से ज्यादा खाने लगते हैं तो ये आपके लिए हानिकारक भी हो सकता है। आज की हमारी इस रिपोर्ट में हम आपको शरीफा खाने के नुकसान के बारे में बताएंगे। अगर आप रोज इस फल को खा रहे हैं तो आज ही हो जाइए सतर्क। सीताफल में विटामिन-सी, विटामिन ए, पोटेशियम, मैग्नीशियम, तांबा और फाइबर जैसे पौष्टिक तत्व पाए जाते हैं, इसलिए इसे गर्भवती महिलाओं के लिए अच्छा माना जाता है। इसके लाभ तो कई हैं, लेकिन शरीफा खाने के कई तरह के नुकसान भी हो सकते हैं। रिपोर्ट के मुताबिक कई लोग ऐसे होते हैं जिन्हें शरीफा खाने से एलर्जी हो जाती है। अगर आपको भी शरीफा खाने के बाद खुजली, चकत्ते आदि की समस्या होती है तो इसे आगे से ना खाएं ताकि आपको ये समस्या ना बढ़ जाए। साथ ही अगर आपको अक्सर डाइजेशन से जुड़ी समस्या रहती है, यानी कि पाचन, अ, समस्या आपको रहती है, तो आपको गलती से भी शरीफा नहीं खाना चाहिए। शरीफे में फाइबर काफी ज्यादा मात्रा में पाया जाता है, इसलिए अगर इसका सेवन ज्यादा कर लिया जाए तो पेट दर्द, दस्त, गैस, आंतों में जकड़न जैसी समस्याएं शुरू होने लगती हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि ये फल जितना खाने में मजेदार और फायदेमंद होता है, इसके बीज उतने ही जहरीले होते हैं। इसीलिए इसे खाते समय बीज का ध्यान रखना बेहद जरूरी हो जाता है, क्योंकि यह आपकी सेहत को नुकसान पहुंचा सकता है।
सीताफल में भरपूर मात्रा में आयरन भी होता है। अगर इसे ज्यादा खा लिया जाए तो ज्यादा आयरन से आपको उल्टियां, मतली जैसी दिक्कतें शुरू हो जाती हैं। इस फल को खाने के फायदे अनेक हैं, लेकिन इससे ज्यादा खा लेना आपके लिए एक बड़ा खतरा भी हो सकता है। आपने इस रिपोर्ट में ये तो देखा कि शरीफे को ज्यादा खा लेने से आपको तकलीफों का सामना करना पड़ता है। जिन लोगों को एलर्जी होती है अगर वो भी खा ले तो उन्हें भी परेशानी हो जाती है। तो आज से ही अगर आप शरीफे को ये सोचकर ज्यादा खा रहे हैं कि आपको ज्यादा फायदा मिलेगा, तो आज ही इसका नियमित सेवन करना शुरू कर दें। और इस वीडियो को, अगर आपको ये वीडियो बेहद पसंद आया, आपको इस वीडियो में वो जानकारी मिली जो आपको अन्य जगह से अभी तक नहीं मिली थी, आप सिर्फ शरीफे को एक फायदेमंद फल होने के नाते बस खा रहे थे, लेकिन आपको ये नुकसान नहीं पता थे कि आपके शरीर में ये नुकसान भी हो सकते हैं जब आप ज्यादा मात्रा में शरीफा खा लेते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो आप लाइक जरूर करें और इस वीडियो को आगे भी फॉरवर्ड करें ताकि आप जैसे और लोगों की भी मदद हो पाए। अभी के लिए मेरे साथ बस इतना ही। सेफ रहे, सुरक्षित रहे, देखते रहे इंडिया न्यूज डिजिटल। धन्यवाद।